हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे बीच में नूतन जी बैठी हैं। मेरे ख्याल से इनको सीएमए नूतन गुप्ता कहना सही रहेगा। स्ट्रगल किसे कहते हैं, मेहनत किसे कहते हैं, मंजिल तक पहुंचकर हिम्मत नहीं हारना किसे कहते हैं, वो नूतन जी से कोई समझे, सीखे। अपने ग्रेजुएशन के बाद से इन्होंने अपनी प्रैक्टिकल नॉलेज को हमेशा इंपॉर्टेंस दिया। उन्होंने यह ठान लिया कि मैं प्रैक्टिकल नॉलेज के साथ इंडस्ट्री ज्वाइन करते करते मैं पढ़ाई करूंगी और मैं सक्सेस भी मुझे मिलेगा। जरूर कुछ सेटबैक्स लगी हैं इनकी जिंदगी में, अप एंड डाउन्स आए हैं, लेकिन जो जज्बा था कुछ करने का वो आज उनको उस मुकाम तक हासिल कर दिया है जो बहुत लोगों का सपना होता है। नूतन जी ने मैरिको लिमिटेड, रेमंड जैसी कंपनी में काम किया, अपने आप को एक पूरा कंपनी प्रोफाइल बहुत अच्छा बना इनका, इनको A to Z company की वर्किंग का नॉलेज, और अभी भी ये बड़ी बड़ी कंपनीज में काम कर रही है, मैरिको में काम कर रही है और कंपनी की ग्रोथ में बहुत बड़ा रोल प्ले कर रही है। और साथ साथ अपना सीएमए क्लियर करना एक बहुत बड़ी बात है। ऑलरेडी एक अच्छी पैकेज के साथ इन्होंने अपना काम शुरू किया एंड अब सीएमए का डिग्री भी इनके साथ है, तो मेरे ख्याल से स्काई is the limit. इनकी फाइनेंशियल नॉलेज, इनकी जो कॉन्सेप्ट क्लैरिटी है बहुत ज्यादा अच्छी है। स्टॉक मार्केट और प्रैक्टिकल नॉलेज में इनको खास ही दिलचस्प, खासी इंटरेस्ट है और ये काफी प्रैक्टिकली बहुत अच्छा परफॉर्म करती हैं कंपनीज में भी और अपने पढ़ाई में भी। आप जानते हैं ये ऑल इंडिया रैंक लाकर ये बता दिया, ऑल यस फ्रेंड, ये ऑल इंडिया रैंक कर हैं हमारे सामने बैठी हुई, जो कि बहुत ही कैजुअली इन्होंने अपने अप्रोच को रखा, लेकिन मेहनत पे भरोसा रखा और आज ये आपके सामने बैठी हैं ऑल इंडिया रैंकर। तो आपसे मैं बात करना चाहूंगा नूतन जी, आपका ये जर्नी कैसा रहा, कितना स्ट्रगल आपने फेस किया? बहुत लोगों को लगता है यार रैंकर्स लोगों तो बस लकीली बन जाते हैं, मेहनत नहीं करते हैं या व्हाटएवर। बहुत लोग सोचते हैं कि यार रैंक लाना हमारे बस का नहीं है। इनफैक्ट आपने अपनी मेहनत पे भरोसा रखा और जब आपको ये पता चला कि आप रैंक भी लेकर आए तो आपकी खुशी का कोई अंदाजा नहीं था। आपने अपनी मेहनत पे तैयारी की, आपने ऐसा नहीं सोचा कि भैया मैं एग्जाम स्किप कर दूंगी। आपने दोनों ग्रुप दिया, आपने एक एक दिन का मेहनत किया, आपने तैयारी की और आज आपका रैंक लेकर आए, तो एक बहुत बड़ी बात है। तो नूतन जी बताइए, लोगों को गाइड कीजिए, बहुत लोग आपसे मोटिवेटेड होंगे, मुझे I am very much sure, क्योंकि आप जॉब के साथ साथ आपने ये हासिल किया। बहुत लोगों को लगता है कि जॉब के साथ टाइम नहीं मिलता, पढ़ाई करने का टाइम नहीं मिलता। लोग सालों साल पढ़ते रहते हैं, तभी लास्ट मोमेंट में ये कहते हैं कि भाई मुझे टाइम नहीं मिला, मुझे टाइम नहीं मिला, मुझे टाइम नहीं मिला। लेकिन हमारे ही इसी अटेम्प्ट में, जून अटेम्प्ट में हमारे स्टूडेंट्स ऑल इंडिया रैंक 1 लेकर भी आए, पीयूष गुप्ता, उनका भी इंटरव्यू हमारे चैनल में पोस्ट है। आप ही के अटेम्प्ट में ऑल इंडिया रैंक 1 और आपके ही अटेम्प्ट में बहुत सारे स्टूडेंट, इनफैक्ट सारे ही स्टूडेंट्स हमारे स्टूडेंट्स हैं जो रैंक लेकर आए। तो ऐसा क्या है कि हमारे क्लासेस में जो आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट की क्लासेस है तो उसमें आपको कितनी मदद मिली, कितना कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी मिला जो आपको रैंक तक पहुंचा पाया? Please go ahead.
Thank you so much, sir. So with your classes, it is very easy to connect with all the topics. So exams में SFM subject is really very vast subject. तो वहाँ पे ऐसा होता है कि आपको theoretically जो भी thoroughly knowledge होना बहुत ही important है। तो उसमें हमेशा से ही आपका अप्रोच होना चाहिए कि आप इनफ प्रैक्टिस किए हो और जिससे आप एग्ज़ाम में अच्छे से परफॉर्म कर सके। तो मैंने क्लासेस तो करने के बाद मैंने भी 3 टाइम्स रिवीजन किया था एंड जब भी मुझे कुछ डाउट रहा, मैं कोई भी सम्स में मैं इमीडिएटली मैंने मेल ड्रॉप किया and you and your team has promptly replied on that. So it is really helped me. And SFM एक ऐसा सब्जेक्ट है कि जो हर एक सब्जेक्ट में कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी रखता है। सो मेरा स्टूडेंट से यही एडवाइस है कि वो मोस्टली फोकस करना चाहिए कंसेप्ट पे। आप सम्स को एकदम करिए बट कॉन्सेप्ट पे ज़्यादा ध्यान देना बेटर है and consistency is important in everywhere. Like
Very good. So आपका ये जो प्रैक्टिकल, आपको बहुत बार ऐसा लगा होगा कि मैं जॉब छोड़ देती हूँ, मैं पढ़ाई पे ध्यान देती हूँ, बहुत मुश्किल हुआ होगा आपको मैनेज करना। तो ये क्या चलता है माइंड में आपके या सभी स्टूडेंट्स के माइंड में, और उसको आपने ओवरकम कैसे किया? ये बहुत बड़ी बात है कि लोगों को लगता है यार जॉब करने के साथ साथ पढ़ाई नहीं की जा सकती या पढ़ाई करने के साथ साथ जॉब नहीं की जा सकती, उस और डेफिनेटली डिफिकल्ट होता है। बैलेंस कैसे किया आपने? रेगुलर एग्जाम था, दोनों ग्रुप ही क्यों दिया, एक एक ग्रुप करके भी तो दे सकते थे, आपका तो ऑलरेडी इतना अच्छा जॉब लगा हुआ ही था। तो ये क्या था, what makes you so inspired कि आपको अपने में अडिग रहे, आपने शोर नहीं सुना, आपने नेगेटिविटी नहीं सुना। वो कहते हैं ना, माना कि अंधेरा घना है, माना कि अंधेरा घना है, लेकिन दिया जलाना कहाँ मना है। आपने वो दिया जलाया, आपने सारी नेगेटिविटी को दूर करते हुए आपने अपनी लाइफ में प्रकाश डाला, अपनी फैमिली, अपने टीचर्स का नाम रोशन किया। ऐसा क्या था आप में जो दूसरे लोग हिम्मत हार जाते हैं और बस बातें बनाते रहते हैं, जॉब के साथ ये नहीं हो सकता, जॉब के साथ वो नहीं हो सकता, पढ़ाई में रेगुलर डेली बेसिस पे हम एग्जाम नहीं दे सकते, सीएमए वास्ट सिलेबस है, हम डेली एग्जाम नहीं दे सकते, हम रिटेन नहीं कर पाते, हम चीजों को भूल जाते हैं, वो सारी चीजों को आपने कैसे ओवरकम किया?
So first thing sir, मुझे ऐसा लगता है कि सबको अपना गोल लेके क्लियर होना चाहिए कि what you have to do rather than listening others. So मुझे हमेशा से था कि मैं प्रैक्टिकल नॉलेज, जो theoretical knowledge is very important, but simultaneously you have to go with practical knowledge. So मैं मेरी मतलब कॉलीग्स भी मेरे बहुत सपोर्टिव थे इस टर्म में। सो मैंने स्टार्ट किया एंड उसके बाद मैं like I have set the goal for every day basis कि मुझे ये टॉपिक्स कंप्लीट करना ही है बाय एनी how. सो मैं हमेशा से ही वो टॉपिक्स कंप्लीट करती थी, then उसके बाद ही मैं सोती थी। तो हमेशा से वो अप्रोच रहा है आफ्टर कमिंग फ्रॉम ऑफिस और उसे कंप्लीट करना। सो शायद मतलब आपको बैक ऑफ नहीं करना है आपके गोल से जो आपने डेली टारगेट सेट किया है। So this is the key for any success. Like आपको जो आपने गोल सेट किया है आप उसे बाय हुक और by crook you have to complete it in any how conditions. So इसलिए शायद मैं कर पाई। That's how.
नहीं, फिर भी क्या मतलब मन में नहीं आता था कि यार जॉब छोड़ देते हैं, पहले पढ़ाई पे ध्यान दे देते हैं, या पढ़ाई के साथ साथ नहीं हो पाएगा? बहुत लोगों ने आपको बोला भी होगा, आपके फ्रेंड्स लोगों ने, यार क्या नहीं हो पाएगा, तेरा तो जॉब है ही, तो क्यों ये सब में कर रही है, क्यों इतना स्ट्रेस ले रही है?
सर यस बोला था, बट मुझे एक्चुअली घर पे डिपेंडेंट नहीं होना था, मुझे खुद से ही करना था। जिद थी पहले से कि जो भी करूँगी मैं खुद से ही करूँगी, तो बस शायद वो जिद था तो इसलिए हो गया।
वेरी गुड, ये वाला थोड़ा सा मुझे बहुत अच्छा लगा कि मतलब मुझे करना है कुछ, मतलब ये जज्बा ही आपको लेके आगे गया मेरे को लगता है, रेदर देन कि सीएमए करना है या जॉब करना है, वो सब नहीं, आपका एक मन में था यार मुझे कुछ करना है। ये जो Line है ना, यही लाइन सब कुछ है यार, मुझे कुछ करना है बस।
Yes sir.
अब वो क्या है क्या नहीं वो एक अलग बात है, वो सीएमए करना है, सीए करना है, रैंक लेकर आना है, वो एक सेकेंडरी चीज है, लेकिन पहला है मुझे कुछ करना है, बस मैं कुछ करना चाहती हूं।
Yes
I think this is the keyword जो हमारे आज इंटरव्यू से निकल के आया, एंड ये लाइन ही आपको मेरे ख्याल से और आगे लेकर जाएगा और आप नई नई उपलब्धियों को, नई नई ऊंचाइयों को छुएंगे। और हमें तो बहुत प्राउड फील होता है कि हमने आपको ट्रेन किया। क्लास में जो स्टॉक मार्केट की बातें हम कहते थे, जो हम प्रैक्टिकल नॉलेज और मोटिवेशन देते थे, वो आपको कैसा लगा?
सर, जब भी मैंने SFM के लेक्चर्स नहीं लिए थे तो रियली मुझे नहीं पता था कि स्टॉक मार्केट कैसे है, एज अ स्टूडेंट हम इन्वेस्ट कैसे कर सकते हैं। बट आप एवरी लेक्चर में आप हमेशा से ही गाइड करते हैं कि कैसे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना है। आप इवन इनिशिएट लिए कि आप कर सकते हो बाय 10 रुपीज़ ऑल्सो, एंड वो तो कोई इसका लिमिट ही नहीं है कि आप कितने लिमिट तक आप इन्वेस्ट कर सकते हो। So definitely it helped me, and SFM is really a base of every finance courses. So Having a knowledge of SFM हमेशा से ही हेल्प करता है। तो I am in a profile, मैं फाइनेंशियल प्लानिंग एंड एनालिसिस में हूँ, तो जहाँ पे SFM is required.
Good.
Yes.
Company के बारे में बताइए कुछ, बहुत लोग जानना चाहते हैं कि आप किस कंपनी में हो।
Yes sir. So I started with Tata Consultancy after my graduation and उसके बाद मैंने CMA start किया था 2020 में। सो कुछ टाइम करने के बाद TCS में I left the job because वहाँ पे बहुत ज़्यादा ड्यूरेशन था, लाइक 10 आवर्स मुझे कंप्लीट करना था, सो मैं कर नहीं पा रही थी, स्टडीज़ बैलेंस नहीं हो रही थी। तो after completing my inter I started working in Raymond Consumer Care Limited. So वहाँ पे मैंने इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग किया 6 मंथ्स के लिए and with my performance they have given me opportunity to take me on roll profile. So वहाँ पे मुझे काफ़ी चीज़ें सीखने मिली, जैसे प्रोडक्ट कॉस्टिंग है।
आप एक मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ आपको कि आपने एकदम से शॉर्टकट टू सक्सेस नहीं है आपका, it's not shortcut to success.
Yes sir.
धीरे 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 कर आपने अपने परफॉर्मेंस से बताया, कंपनीज का दिल जीता, कंपनीज की परफॉर्मेंस दी, धीरे धीरे कर कर आप रोल आगे बढ़े एंड फिर आप उसके बाद आपका क्या रहा रेमंड्स के बाद?
Yes. Yes sir, Raymond में मुझे बहुत अच्छी प्रोफाइल मिली, FP&A role मिला एंड उसमें मुझे कॉस्टिंग भी सीखने मिला, जो कि बहुत कम चांस मिलता है आपको manufacturing unit at initial stage में आपको सीखने के लिए। तो वहाँ पे सीखने के बाद मुझे फिर मैरिको में opportunity milli after Raymond. So it is really amazing to working with FMCG industry, जहाँ पे it is very dynamic, तो सीखने का ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो जाता है एंड चीज़ें लाइक कॉस्टिंग चेंज होता है, प्राइसेस चेंज होते हैं, आपको मार्केट सिनारियो देखना होता है, प्राइसिंग डिसीजन लेने होते हैं। सो बहुत इंटरेस्टिंग वर्क होता है। So yes sir,
तो आप क्या गाइड करेंगे हमारे स्टूडेंट्स को जो आपको सुन रहे हैं, आपके जो मतलब जो आपको रोल मॉडल मानने लगे हैं, उनको क्या आप गाइड करेंगे? Now you are a rank holder in CMA June 2023 attempt, क्या आप उनको गाइड करेंगे?
definitely sir. Yes.
तो
So मेरा सबसे एक ही मैसेज है कि be consistent with your schedule, whatever you have set the target for a day, complete करो एंड कंटिन्यूअस बेसिस पे सक्सेस is yours only. अगर आप हार्ड वर्क कर रहे हो तो definitely you will get it, definitely. If I can then anyone can achieve it. I am not a rank holder from my 10 higher education and graduation days, but yes, मैं एवरेज स्टूडेंट ही रही हूँ हमेशा से एंड बट आपको हार्ड वर्क एंड कंसिस्टेंसी रखना पड़ेगा आपके स्टडीज में। Yes.
मतलब एक एवरेज स्टूडेंट भी पूरे इंडिया में नाम रोशन कर सकता है। नूतन जी ने ये करके दिखा दिया, एग्जाम्पल क्रिएट किया है। आपको बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी क्लास 10 12th में नहीं होना है, या आपको ऐसा नहीं कि फाउंडेशन इंटर में आपको रैंक लेके आना है। आप एक ऑर्डिनरी वे में एक्स्ट्राऑर्डिनरी अचीवमेंट कर सकते हैं। नूतन जी ने ये करके दिखा दिया है।
मेरा एक स्टेटमेंट है सबके लिए, जब जिद्दी होगा दिल तभी मिलेगी मंजिल। So definitely.
वाह वाह, कहाँ आप छिपे हुए हैं, आप लोग इतने अच्छे सितारे हैं, आप लोग कहाँ छिपे हुए हैं देखिए। तो आप तो लोगों को मोटिवेट कर सकते हैं। हम लोग को तो अब मोटिवेट करते करते बच्चे लोगों को लगता है सर तो सिर्फ मोटिवेट करते रहते हैं, और हम लोग का तो बच्चों का 100 में 100 भी आ गया, ऑल इंडिया रैंक 1। इस बार भी हमारे स्टूडेंट का आपके ही अटेम्प्ट में ऑल इंडिया रैंक 1 है क्या लेकर आया है। तो अब आप मोटिवेट कर रहे हैं, बहुत अच्छा है। जब जिद्दी है दिल तो मिल जाएगी मंजिल।
Yes sir, definitely.
तो बस कुछ करना है, वो जो लाइन था ना कि भाई मुझे अपना कुछ करना है, ऐसा कुछ था ना आपने जो बोला अभी, कर कुछ, हाँ मुझे करना ही है, मतलब क्या करना है क्या नहीं करना वो सेकेंडरी है।
यस सर, मुझे खुद से ही करना है, कुछ करना ही है।
एक बार अगर मन में ठान लिया कि कुछ करना है तो कुछ करना है बस। चलिए नूतन जी, I hope कि आप हमारे जो फ्यूचर स्टूडेंट्स हैं, जूनियर्स हैं, उनको आप गाइड कर पाओ। और मैं डेफिनेटली चाहूंगा जो भी स्टूडेंट्स को नूतन जी से कोई भी गाइडेंस चाहिए वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पर अपना मैसेज कर दें, और हम will try कि नूतन जी से हम कुछ सेशन लें, लाइव सेशंस लें, जहां पर नूतन जी आपको सीएमए के बारे में बहुत अच्छे से गाइड करें, अदर अदर सब्जेक्ट्स के बारे में गाइड करें, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के बारे में गाइड करें। तो Nutan ji, will you be able to give us some time to my students?
Definitely sir.
चलिए देखिए, ये हुआ ना बात, एक ऐसे स्टूडेंट जो अब कॉर्पोरेट वर्ल्ड में इतना अच्छा काम कर रही है, वो हमें टाइम दे रही है, तो आपके लिए फॉर्चुनेट है। हम लोग जरूर इसका नोटिफिकेशन देंगे और नूतन जी से हम टाइम लेकर आप लोगों का एक लाइव सेशन रखेंगे जहां नूतन जी और सीधे आप कनेक्ट करेंगे अपने जूनियर्स स्टूडेंट से, जहां पर आप लोग एक क्वेरी सेशन लेंगे और नूतन जी उनका आंसर करेगी। Thank you नूतन, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
Thank you so much sir for <laughs> giving me opportunity. Thank you so much.